Good morning everyone, sixth class. कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. तो आज से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number five, understanding elementary shapes. तो इसमें हम जो वो शेप्स के बारे में डिस्कस करेंगे बहुत सारी, जैसे ट्रायंगल हो गया, जैसे रेक्टेंगल हो गया या स्क्वायर हो गया, कोई भी क्वाड्रिलेटरल हो गया, या जैसे पेंटागन हो गया जिसकी फाइव साइड होती है, हेक्सागन हो गया, सेप्टागन, तो सबकी जो वो इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी लंबा चैप्टर है, काफ़ी बड़ा चैप्टर है, इसमें शायद जो वो फाइव पॉइंट नाइन मतलब कि नाइन जो वो इसमें एक्सरसाइज होंगी, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। सबसे पहले बिल्कुल बेसिक बात करेंगे, जैसे लाइन सेगमेंट को जो वो कैसे मेजर करेंगे, किसके साथ जो वो बेटर रहेगा मेजर करना। तो सबसे पहले तो आपके पास वो पूरी ज्योमेट्री में जो भी यूज़ होता है वो सब कुछ जो आपके पास होना चाहिए। अगर जिसके पास ज्योमेट्री नहीं है पूरी तो वो जो वो परचेज कर लें पहले। तो आपके पास जो वो डिवाइडर होना चाहिए, कंपास होना चाहिए, स्केल, रूलर, सब कुछ जो वो आपके पास होना चाहिए। तो सबसे पहले तो आप बात करेंगे कि कैसे जो वो इनको मेजर करते हैं इस चैप्टर में, सॉरी 5.1 में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 5.1 का आज हम करेंगे first, second and third question. तो फर्स्ट क्वेश्चन जो वो बिल्कुल बेसिक है, ये पूछ रहा है कि what is the disadvantage in comparing line segment by mere observation. अब देखिए, जैसे आपके पास जो वो दो लाइन सेगमेंट दिए हैं, जैसे यहाँ पे जो वो ए से बी तक है, एक लाइन सेगमेंट ए है, और एक लाइन सेगमेंट जब वो यहाँ पे पी से क्यू तक है, पी क्यू जो वो एक लाइन सेगमेंट है। अब आप बताइए यहाँ पे, ठीक है, आपने बिना किसी स्केल का यूज़ करके या डिवाइडर का यूज़ करके जब वो या कंपास का यूज़ नहीं करना है, ठीक है, आपने यहाँ पे बिना इनका यूज़ किए सिर्फ देखे, मेयर का मतलब होता है मात्र, ठीक है, सिर्फ, ठीक है, सिर्फ ऑब्जर्व करना है आपने। ऑब्जर्व क्या करना है कि इनमें से कौन सा जो वो कंपेयर करना है, कौन सा जो वो बड़ा है या कौन सा छोटा है। तो देख करके मैं बता सकता हूँ वैसे कि यहाँ पे मुझे पी क्यू जो वो बड़ा लग रहा है, लेकिन मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता, लेकिन मैं एग्जैक्ट नहीं बता सकता, मैं सिर्फ आइडिया लगा सकता हूँ। तो इसमें जो वो ये पूछा है डिसएडवांटेज क्या है इसका, ठीक है, इसका जो वो डिसएडवांटेज क्या है, ठीक है। तो डिसएडवांटेज ये है कि ये बिना देखे अगर मैं, सॉरी बिना देखे नहीं, देख करके जो वो मैं ऐसे आइडिया लगाऊँगा कि कौन सा जो वो लाइन सेगमेंट बड़ा है, तो यहाँ पे एरर के चांसेस रहते हैं, तो यही तो इसका डिसएडवांटेज हुआ, ठीक है। तो सिंपल है, इसमें लिखेंगे कि there may be there may be chance of error due to improper viewing, ठीक है, तो चांस ऑफ एरर रहते हैं, तो यही क्वेश्चन पूछ रहा था, बिल्कुल सिंपल है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, हाँ एक क्वेश्चन अच्छा है कि why is it better to use a divider than a ruler while measuring the length of line segment. तो लाइन सेगमेंट को मेजर करना है अब, ठीक है, जैसे लाइन सेगमेंट है कोई भी, तो अब ये बोल रहा है कि ये आपके पास एक डिवाइडर है, और डिवाइडर की शेप जो वो डिवाइडर कुछ इस तरह से होता है, यहाँ से जो वो थोड़ा सा मोटा होता है और आगे जो वो बिल्कुल पतला सा होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से जो वो डिवाइडर आपका होता है, ठीक है। हाँ, तो ये है डिवाइडर। तो और एक आपके पास वो रूलर है, मतलब कि जो स्केल है आपके पास एक, तो स्केल है, तो इसमें जैसे आपको पता होगा कि ऐसे सेंटीमीटर मीटर, मीटर तो नहीं, लेकिन सेंटीमीटर में जो वो यहाँ पे दिया होता है, इंच जो वो इंच में आपको दिया होता है। तो यहाँ पर जो वो आपके पास दो चीज़ें हैं, एक डिवाइडर है, एक जो वो आपके पास स्केल है, ठीक है। अभी बोल रहा है लाइन सेगमेंट को जो वो मेजर करना है, नापना है उसको, तो कौन सा जो बेटर रहेगा, कौन जो वो बिल्कुल एग्जैक्ट जो वो बताएगा। आ, तो एग्जैक्ट आप देख सकते हैं ये जो वो डिवाइडर जो वो बिल्कुल एग्जैक्ट बताएगा, क्योंकि ये बिल्कुल पतला है आगे से, ठीक है, बिल्कुल छोटी सी एरर भी नहीं देगा, ठीक है। वैसे तो छोटा सा तो दे सकता है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल ऐसे ऐसे जो बिल्कुल जब आप मेजर करोगे तो आप देखेंगे कि ये जो बिल्कुल एग्जैक्ट बता रहा है, ठीक है। आ, क्योंकि ये जो स्केल है ये जो थोड़ा सा मोटा रहता है, तो यहाँ पे थोड़े से चांसेस रहते हैं एरर के, ठीक है। तो रीड करने में थोड़ा सा मुश्किल होता है। आ, तो वही लिखा है कि it is better to use a divider than a ruler, ठीक है, because the thickness of the ruler may difficulties in reading of her length, ठीक है। However divider give up accurate measurement, जो डिवाइडर होता है वो बिल्कुल एक्यूरेट जब वो मेजर करेगा, ठीक है। तो वही कहना है कि अगर आपसे पूछे कि डिवाइडर और स्केल में से कौन सा बेटर रहेगा, तो डिवाइडर जो वो अच्छा रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number three, question number three में लिखा है draw any line segment say A B, ठीक है। आपने कोई लाइन सेगमेंट बनाना है ए बी, तो यहाँ पे देखिए आपने आ, मैंने बना दिया ए बी, ठीक है, लाइन सेगमेंट। तो take any point C lying in between A and B, तो यहाँ पे बीच में एक पॉइंट लेना है सी, तो पॉइंट भी ले लिया मैंने, आ, मतलब बिटवीन बोला है और बी के, ठीक है। तो measure the length of A B B C A C, ठीक है। तो आपने जो वो यहाँ पे मेजर करनी है लेंथ ए बी की, मतलब इसकी पूरी की ए सी आपने मेजर करना है, ठीक है, और सी बी आपने मेजर करना है, ठीक है। तो सब कुछ जो वो आपने मेजर करना है। आ, फिर बताइए इज़ ए बी जो वो equal to A C plus C B, तो यहाँ पे मैं फिर से आप एक बार बताऊँ, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ए से सी तक है और ए से बी तक है, ठीक है। अब आप देख रहे होंगे अगर मैं बोलूँ ए से बी तक जो वो कितना है, तो ए ए सी में अगर मैं सी बी प्लस करूँ तो ए, यही तो ए बी के इक्वल हुआ, ठीक है। तो ए सी जो वो इक्वल हो जाएगा A C plus C B के, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है, ठीक है। देखिए ये जो बेसिक चीज़ें हैं वो आपको पता होनी चाहिए। जैसे आप अगली क्लास में जाओगे तो आपको अगर ये चीज़ें पता नहीं होगी तो आप वहाँ पे जो वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो A C equal to, sorry A C, A C नहीं, यहाँ पे ए बी दिखना था मैंने, यहाँ पे ए बी, ठीक है। A B equal to A C plus C B, ठीक है। A A B equal to A C plus C B, ठीक है। आ, तो यस ये तो बराबर ही होंगी, ठीक है। तो यहाँ पे नोट भी लिखा है A B C are any three point on a line such that A C plus C B equal to A B, then we can be sure that C lies between A and B. अब देखिए, अब जरूर नहीं है कि ये जो सी है वो बिल्कुल बीच में हो, हो सकता है यहाँ जैसे हो, तब भी जो वो A C plus C B जो वो ए बी के इक्वल होगा, ठीक है। ए सी प्लस, या मान लो जो वो ए सी पॉइंट जो वो यहाँ जैसे है, और तब भी जो वो ए सी प्लस सी बी जो वो ए बी के इक्वल होगा, ठीक है। तो आई होप आप समझ रहे होंगे।
तो यहाँ पे आपने अपनी मर्जी से एक लाइन सेगमेंट लेना है, ठीक है, अपनी मर्जी से एक लाइन सेगमेंट लेना है। लाइक देखिए लाइन सेगमेंट को कैसे डिनोट करते हैं, जैसे ए बी है तो उसके ऊपर लाइन लगाई, जैसे यहाँ पे लगी है, ठीक है, मतलब कि लाइन सेगमेंट है। अगर लाइन होती तो यहाँ पे एरो लगा देते दोनों साइड, कि मतलब कि दोनों तरफा एक्सटेंड हो रही है, लेकिन लाइन सेगमेंट के जो दो एंड पॉइंट होते हैं, इसलिए जो वो यहाँ पे दो इसके एंड पॉइंट है ए बी, ठीक है। तो आप अपनी मर्जी से लीजिए, यहाँ पे जरूरी नहीं है कि ए बी जो वो सिक्स पॉइंट फाइव ही आपने ले, लेना है, फिर जो आपने स्केल से जो वो इसको मेजर करना है। तो सबसे पहले तो ए बी मेजर करिए, जैसे यहाँ पे 6.5 आया तो आप भी देखिए सिक्स कितना सेंटीमीटर आ रहा है। फिर आप ए सी करिए, ठीक है, फिर चेक कीजिए कितना आ रहा है। फिर आप सी बी करिए, फिर देखिए चेक कीजिए कितना आ रहा है। फिर ए सी और सी बी को प्लस कीजिए, ए सी और सी बी को जैसे प्लस करेंगे तो वो जो वो आपके ए बी के इक्वल आएगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ तक आज जो वो इसको कंप्लीट कीजिए। आपका जो बिल्कुल अलग होना चाहिए, बिल्कुल ए नहीं होना चाहिए, जैसे ए बी जो सिक्स पॉइंट फाइव है, अपनी मर्जी से लीजिए लाइन सेगमेंट। फिर यहाँ पे जो बीच में एक भी पॉइंट, एक पॉइंट लीजिए, कहीं भी ले सकते हैं, लेकिन होना चाहिए इसी लाइन में, यहाँ साइड नहीं होना चाहिए, साइड में नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी लाइन पर जो वो पॉइंट लाई होना चाहिए। तो यहाँ पे आप इसको मेजर करिए और चेक करिए कि हमने जो वो हाँ, मतलब कि ए बी जो वो A C plus C B के इक्वल आ रहा है या नहीं आ रहा है। Okay, thank you and have a nice day.